आज हम खजुराहो के बारे में जानेंगे। देखिए खजुराहो से रिलेटेड जो भी चीज़ें आज हम जानेंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यदि पेपर में खजुराहो से संबंधित कोई भी प्रश्न आता है तो आज के बाद आप उसे गलत नहीं करेंगे। ठीक है, तो देखिए खजुराहो मंदिरों के बारे में जानते हैं। उससे पहले ये फ़ोटो आपको दिखाई दे रही है, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये फ़ोटो में कौन है, चंदा मामा है। और चंदा मामा के मुंह के मध्य में क्या है, ये खाज आपको दिखाई दे रही है, यानी चंदा मामा के मुंह के मध्य में क्या हो गई, खाज हो गई। ठीक है, तो देखिए समझिए ये क्या है। देखिए खाज चंदा मामा के मुंह के मध्य में हो गई। तो जैसे ही खजुराहो आए तो ये तीनों शब्द आ, जा, आ जाने चाहिए आपके दिमाग में, खाज, चंदा मामा और चंदा मामा के मुंह के मध्य में। खाज से खजुराहो, चंदा मामा यानी चंदेल शासकों ने इसका निर्माण करवाया था और है कहाँ पर, मध्य प्रदेश में। तो खजुराहो चंदेल शासकों ने बनवाया और है कहाँ पर, मध्य प्रदेश में। ठीक है, चलिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये इसकी स्थिति कहाँ पर है, मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में है। इसका निर्माण चंदेल शासकों ने ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में कराया था। ये खजुराहो से रिलेटेड ये तीनों चीज़ें, खजुराहो, चंदेल शासक और मध्य प्रदेश, मोस्टली प्रश्न यहीं से बनते हैं। इसके आगे और भी चीज़ें हैं उनको भी देखेंगे। देखिए उन्नीस सौ सतासी में ये विश्व धरोहर सूची में शामिल कर लिए गए थे खजुराहो के मंदिर, और यूनेस्को जो विश्व धरोहर सूची में शामिल करता है उसका मुख्यालय कहाँ पर है, पेरिस में है। ये जानकारी भी आप लोगों के लिए काम आएगी। चलिए देखिए आगे देखते हैं खजुराहो के प्रमुख मंदिर। देखिए यहाँ से प्रश्न कई तरीके से बनते हैं। देखिए कई बार प्रश्न पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन खजुराहो से संबंधित नहीं है मंदिर, और निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर कहाँ पर है, तो ये प्रश्न भी आपके यहाँ पर हल हो जाएंगे। देखिए खजुराहो से रिलेटेड जितने भी मंदिर हैं ये सभी कहाँ पर हैं, मध्य प्रदेश में। तो ये बताने की आवश्यकता नहीं है, ये सभी कहाँ पर हैं, मध्य प्रदेश में, और इनका निर्माण चंदेल शासकों ने कराया है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। देखिए चंदेल शासकों ने लगभग चौरासी मंदिरों का निर्माण कराया था, उनमें से लगभग बाईस के आसपास हैं जो सुरक्षित हैं या जो मिल चुके हैं। ठीक है, तो हमें पूरे बाईस तो नहीं, पांच मंदिरों को हम यहाँ पर जानेंगे। देखिए खजुराहो से संबंधित एक और चीज़, इसका नाम, इस जगह का नाम खजुराहो क्यों पड़ा, ये कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में है ये जगह, छतरपुर जिले में खजुराहो नामक स्थान है। खजुराहो इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि यहाँ पर जब ये प्राचीन टाइम में यहाँ पर बहुत सारे खजूर के पेड़ हुआ करते थे, इसलिए इसका नाम क्या है, खजुराहो। चलिए अब यहाँ पर देखिए मंदिरों को देखते हैं। पहला है कंदरिया महादेव, ये सबसे विशाल मंदिर है। देखिए खजुराहो के जितने मंदिर हैं उनमें सबसे फेमस है कंदरिया महादेव का मंदिर, और ये शिव को समर्पित है। कई बार प्रश्न आएगा Kandariya Mahadev Mandir कहाँ पर है, तो ये कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में है।
सेकंड नंबर पर है चौंसठ योगिनी मंदिर। चौंसठ योगिनी मंदिर जो है ये सबसे प्राचीन मंदिर है। इनमें सबसे प्राचीन मंदिर कौन सा है? चौंसठ योगिनी। चौंसठ योगिनी का कहानी ऐसी है कि काली माता की चौंसठ जो है दासियां थीं, उनके मंदिर हैं ये चौंसठ योगिनी मंदिर, और ये पूरे का पूरा मंदिर ग्रेनाइट का बना हुआ है। तीसरे नंबर का है Chitragupt Mandir जो सूर्य को समर्पित है। चौथे नंबर पर मातंगेश्वर मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। मातंगेश्वर मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। पांचवें नंबर पर है Lakshman Mandir. कई बार प्रश्न आता है Lakshman Mandir कहाँ पर है, तो ये मध्य प्रदेश में है और इसमें भगवान विष्णु की सौ फीट लंबी मूर्ति, ऊंची मूर्ति जो है लगी हुई है। किसमें? Lakshman Mandir में। ये पांचों के पांचों मंदिर जो है खजुराहो के प्रमुख मंदिर हैं। कंदरिया महादेव, चौंसठ योगिनी, Chitragupt Mandir, मातंगेश्वर मंदिर और Lakshman Mandir. और इन सभी की शैली क्या है? नागर शैली में। देखिए ये मंदिरों की शैलियां हैं, किस तरीके से मंदिर बनाए जाते हैं। तो आपने देखा होगा जो दक्षिण भारत के मंदिर हैं वो किस तरीके से बनाए जाते हैं और उत्तर भारत के मंदिर कैसे बनाए जाते हैं। तो उत्तर भारत के जो भी मंदिर हैं उनको नागर शैली में कहा जाता है बने हुए हैं, और दक्षिण भारत के कौन सी शैली में बने हुए हैं? द्रविड़ शैली में बने हुए हैं। एक और इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है, खजुराहो के मंदिर कौन से धर्म से संबंधित है? तो खजुराहो के सारे मंदिर हिंदू तथा जैन धर्म से संबंधित हैं। हिंदू और जैन धर्म से संबंधित हैं, क्योंकि जैन धर्म से संबंधित यहाँ पर दो मंदिर हैं, पार्श्वनाथ का मंदिर है और एक जो है आदिनाथ से संबंधित है। तो ये जैन मंदिर हैं, पार्श्वनाथ और आदिनाथ। बाकी ये मंदिर आपने देखे हैं, ये सभी हिंदू धर्म से संबंधित हैं। देखिए यहाँ पर एक फिर से देख लीजिए, ये जो भी है खजुराहो के मंदिर किसने बनवाए हैं? चंदेल शासकों के द्वारा, और हैं कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। कंदरिया महादेव शिव से सम, शिव को समर्पित है और ये विशाल मंदिर है। चौंसठ योगिनी सबसे प्राचीन मंदिर ग्रेनाइट का बना हुआ। चित्रगुप्त सूर्य को समर्पित है। ये चित्रगुप्त वही हैं जिन्हें आप पिक्चरों में देखते हैं, जो यमराज के साथ काम करते हैं, लेखा जोखा रखते हैं, ठीक है, वो चित्रगुप्त। मातंगेश्वर मंदिर ये भगवान शिव को समर्पित है, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये अलग सा है, इसे याद नहीं रख पाते। मातंगेश्वर मंदिर भगवान शिव को समर्पित। Lakshman Mandir भगवान विष्णु से रिलेटेड है, ठीक है। चलिए, और शैली कौन सी है? नागर शैली है इन सभी की। और दक्षिण भारत के मंदिरों की शैली कौन सी है? द्रविड़ शैली। और खजुराहो के मंदिर हिंदू तथा जैन धर्म से संबंधित हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ प्रश्नों को हम देखते हैं। तो ये खजुराहो के मंदिर स्थापत्य के निर्माण में सहयोगी थे, तो इसमें कौन थे? चंदेल शासक इसमें जो है सहयोगी थे, या फिर चंदेल शासकों ने इनका निर्माण कराया है। खजुराहो का Kandariya Mahadev Mandir किसने बनवाया था? खजुराहो का कंदरिया महादेव, ठीक है, Kandariya Mahadev Mandir किसने बनवाया था? तो ये चंदेल शासकों ने बनवाया था। प्रश्न आता है कहाँ पर स्थित है, तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है। आगे देखिए, चंदेल राजाओं ने निर्माण कराया था, तो ये खजुराहो का निर्माण किसने कराया था? चंदेल राजाओं ने। और कहाँ पर है ये? मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में।
खजुराहो के मंदिर संबंधित हैं बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म, जैन धर्म या हिंदू और जैन धर्म। तो हिंदू और जैन धर्म से संबंधित हैं खजुराहो के मंदिर। देखिए ये सभी प्रश्न प्रीवियस ईयर में आए हुए प्रश्न हैं विभिन्न एग्जाम्स में। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर खजुराहो में से नहीं है या खजुराहो से रिलेटेड नहीं है? तो कंदरिया महादेव, चौंसठ योगिनी, दशावतार और चित्रगुप्त। तो आपको पता है कंदरिया महादेव ये भी जो है खजुराहो से संबंधित है, चौंसठ योगिनी, चित्रगुप्त भी। ये दशावतार मंदिर है जो खजुराहो से संबंधित नहीं है, ठीक है, या खजुराहो में नहीं है। खजुराहो का मातंगेश्वर मंदिर समर्पित है, मातंगेश्वर मंदिर समर्पित है तो ये भगवान शिव को समर्पित है। और Chitragupt Mandir किसको समर्पित था? तो ये भगवान सूर्य को समर्पित था। चौंसठ योगिनी मंदिर आपको बताया था कि ये चौंसठ दासियां थीं, किसकी? माता काली की थी, और कंदरिया महादेव शिव को समर्पित है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग. अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें।